नमस्कार सर।
नमस्कार सर,
सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम जी Vikram Rana है।
विक्रम जी आप कहाँ से आए हैं?
मैं Meerut से हूँ, विजयनगर।
विक्रम जी आप क्या करते हैं?
जी मैं गर्ल्स हॉस्टल चलाता हूँ विजयनगर में ही, स्वास्तिक गर्ल्स हॉस्टल।
सर Sant Rampal ji maharaj से कब जुड़े आप?
जी मैं 29 मई 2018 को Sant Rampal ji maharaj से जुड़ा था।
सर Sant Rampal ji maharaj से जुड़ने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधनाएँ भी करते थे?
जी मैं भोले शंकर जी की पूजा करता था और कावड़ भी लाता था मैं हरिद्वार से पैदल पैदल, और दुर्गा जी की भी पूजा करता था और मैं नवरात्रों के व्रत रखा करता था।
सर आप इतनी सारी पूजाएँ कर रहे थे तो क्या कारण बना कि आप Sant Rampal ji maharaj की शरण में आए?
मेरे को मेरी सासू माँ हैं, वो बहुत पूजा पाठी हैं, उन्होंने मेरे को Sant Rampal ji maharaj जी के बारे में बताया था और उस तब मैंने उनकी बात मान तो ली थी, लेकिन फिर भी मेरे को तो कुछ यकीन था नहीं। जब ही वो ज्ञान गंगा बुक मेरे को मिली थी, जब मैंने ये ज्ञान गंगा पुस्तक पढ़ी तो इसके अंदर जो जो बातें लिखी हुई थी, जैसे कि फॉर एग्जांपल के तौर पे उसमें ये भी लिखा हुआ है कि गीता के अध्याय नंबर 18 के श्लोक नंबर 62 में श्री कृष्ण जी अर्जुन से कह रहे हैं कि जा भाई अर्जुन, तुम उस पूर्ण परमात्मा की शरण में जाओ, वो ही तुम्हें सब पापों से मुक्त करेगा। तो मतलब कृष्ण जी किसको कह रहे हैं पूर्ण परमात्मा की शरण में जाने के लिए, यानी कि कोई और ही है पूर्ण परमात्मा। तो इस चीज़ की जो डिटेलिंग है वो ज्ञान गंगा पुस्तक में मिली मेरे को। फिर मैंने वो हमारी घर में गीता जो रखी हुई है इतनी मोटी जो है, उससे मैंने उसको मैच करा और उसमें जो जो लिखा हुआ था वो ही निकला। और पूरा डिटेल में जब ये मैंने पढ़ा तो मैं तो मतलब हैरान रह गया कि मैंने कहा जी ये हम तो कुछ और ही पूजा कर रहे हैं और असलियत में गीता जी में कुछ और ही लिखा हुआ है जो हमें पूजा करनी चाहिए, यानी कि यानी कि हम कुछ गलत ही पूजा कर रहे हैं। हर चीज़ का प्रूफ दे रखा है, कोई बात कोई झूठी नहीं है। ज्ञान गंगा कोई बुक ऐसी नहीं है कि बस किसी ने भी छाप दी और कहीं से भी है। तो आप वो पढ़िए और फिर देखिए। और जब वो मैंने सारा उसके अंदर पढ़ा था कि भक्ति करने का क्या तरीका होता है, फिर तब मैंने ये नाम दीक्षा Sant Rampal ji maharaj जी से ली थी।
सर आपने बताया कि ज्ञान गंगा पुस्तक में प्रमाणित भक्ति दी हुई है, जो भी प्रमाण दिए गए हैं उसमें वेद शास्त्रों के आधार से दिए गए हुए हैं। आज जो दर्शक आज आपको देख रहे हैं और वो अगर ज्ञान गंगा पुस्तक मंगवाना चाहते हैं तो वो कैसे मंगा सकते हैं और क्या कॉस्ट है उसकी?
बहुत ही आसान तरीका है जी उसको मंगाने का। तो साधना टीवी पे साढ़े सात बजे से लेके साढ़े आठ बजे तक सत्संग आता है। उस पे नीचे एक लाइन चलती रहती है, उस पे फ़ोन नंबर लिखे रहते हैं। आप उन फ़ोन नंबर पे फ़ोन करिए, आप वहाँ से पुस्तक भी मंगवा सकते हैं और आपको इस चीज़ से रिलेटेड किसी भी टाइप की कोई भी जानकारी चाहिए, आप उन फ़ोन नंबर पे फ़ोन करिए, आपको हर तरीके की जानकारी वहाँ से मिल जाएगी। और अब व्हाट्सअप नंबर भी हैं इनके, आप उस व्हाट्सअप नंबर पर अपना नाम और एड्रेस बताइए, ये बुक आपके घर पे फ्री में ही पहुंच जाएगी जी।
अब सर आप ये बताइए कि Sant Rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको कुछ लाभ भी प्राप्त हुए?
हाँ जी, बहुत सारे लाभ प्राप्त हुए हैं जी। सबसे पहला जो सबसे मेन वो है, वो तो है कि जी हमें भक्ति करने का सही तरीका मिला है, क्योंकि हर कोई अपने मन से पूजा कर रहा है। मैंने तो ये देखा है, जो मैं अपने ऊपर बीती बता सकता हूँ कि क्या होता था, किसी भी पंडित जी के पास आप चले जाइए, कोई बताता है कि ऐसे पूजा करनी है, कोई बताता है कैसे पूजा करनी है। इस चीज़ से मैं बड़ा कंफ्यूज रहता था कि इतनी कंफ्यूजन क्यों है पूजा में। लेकिन जब से मैंने ये ज्ञान गंगा बुक पढ़ी और फिर उसके बाद से जो मेरे को इसमें भक्ति का जो तरीका पता लगा, उससे मैं बिल्कुल संतुष्ट हो गया हूँ। लाभ तो जी बहुत सारे हैं। सबसे पहले चलिए मैं अपना शारीरिक लाभ बता देता हूँ। मेरे को एलर्जी हो गई थी मिर्च वाले खाने से। हल्की सी भी मिर्च मेरे खाने में अगर हो जाए तो मेरे को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी, बैक में पीछे इचिंग होने लग जाती थी बहुत ही ज़्यादा। मैंने डॉक्टर को भी दिखाया, डॉक्टरों ने मेरे को ये बताया था कि अब आपको लाइफ टाइम आप ये मिर्ची वाला खाना बंद कर दीजिए और मिर्च तो आप बिल्कुल ही नहीं खा सकते हैं, क्योंकि इससे आपकी प्रॉब्लम और बढ़ जाएगी सही होने के बजाय। तो लेकिन जब से मैंने Sant Rampal ji maharaj जी से नाम लिया था तो मेरी ये वाली प्रॉब्लम आज की तारीख में बिल्कुल गायब हो चुकी है। अब मेरे को, अब मैं मिर्च भी खा लेता हूँ, कितना ही मसालेदार खाना हो वो भी मैं खा सकता हूँ और मेरे को बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरे पे प्रूफ के लिए मेरे पे रिपोर्ट्स भी हैं अपनी, मैं आपको अपनी रिपोर्ट्स दिखाता हूँ। एक और मेरे को इससे भी बड़ी प्रॉब्लम थी, वो थी मेरे बैकबोन में बहुत दर्द रहता था, मेरी कमर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता था। जब भी मैं मोटरसाइकिल चलाता था, तब 20 मिनट भी मैं मोटरसाइकिल चलाता था ऐसे तो मेरी कमर में बहुत भारी दर्द होने लग जाता था। डॉक्टर ने मेरे को ये भी बताया था कि ये जो मेरे को बैक की प्रॉब्लम और ये जो इचिंग, बैक में इचिंग की जो प्रॉब्लम होती थी, ये मेरे को सिर्फ ड्रिंक की वजह से होती थी, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा ड्रिंक करता था और मैंने लगभग लगभग 18 साल लगातार ड्रिंक करी है जी, सुबह शाम सुबह शाम मैं बहुत ज़्यादा ड्रिंक करता था। मतलब सुबह मैंने ब्रेकफास्ट किया, सुबह का नाश्ता करता था, उसके बाद मैं सोचता था कि बस अब चलो जी दारू पीने चलते हैं, मतलब रात तक मैं दारू ही पीता रहता था। तो 18 साल लगभग ये मैंने खूब दारू पी है, तो जिसकी वजह से मेरे शरीर में जो प्रॉब्लम हुई है, क्योंकि ये तो कोई भी हर किसी को पता है कि अगर कोई इतने लंबे समय तक कोई शराब पीता है तो उसका शरीर ख़राब हो जाता है बिल्कुल ही। तो इसलिए ये मेरे कमर में भी दर्द था, मेरे को बैक की भी ये जो, जो, जो भी प्रॉब्लम थी ये शराब की वजह से ही हुई थी सारी की सारी। लेकिन जब से मैंने Sant Rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा ली, उस दिन से और जी आज का दिन है, मैंने शराब को तो छुआ ही नहीं है बिल्कुल भी। और डॉक्टर भी हैरान हैं कि भाई इतना हैवी ड्रिंकर बंदा, कोई जो 18 साल से शराब पी रहा है, वो एकदम से अगर शराब छोड़ दे तो उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, नर्वस सिस्टम तक में गड़बड़ हो जाती है और शारीरिक भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि उसकी बॉडी एक्सेप्ट नहीं कर पाती है कि एकदम से इसने कैसे शराब छोड़ दी। लेकिन मैंने सदगुरु Sant Rampal ji maharaj जी से जो नाम दीक्षा जो ले रखी थी, उस वजह से मेरे को ये वाली कोई भी किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं हुई। मैं स्मोकिंग भी करता था, मेरी स्मोकिंग भी छूट गई और शराब छूट गई है जी। ये सिर्फ और सिर्फ Sant Rampal ji महाराज जी की नाम दीक्षा लेने से ही छूट पाई है जी। एक, एक लाभ मैं और बताना चाहूँगा जो कि मेरी पत्नी को हुआ है जी। उन्होंने भी Sant Rampal ji महाराज जी से नाम दीक्षा ले रखी है और वह एक छोटे बच्चों के स्कूल में टीचर हैं, लेकिन वो चाह रही थी कि उनका थोड़ा कहीं तबादला और अच्छे स्कूल में हो जाए और बड़े स्कूल में हो जाए। तो उन्होंने अभी कुछ समय पहले ही परमात्मा से Sant Rampal ji महाराज जी से प्रार्थना लगाई कि हे गुरुजी, मेरा आप कहीं अच्छे से स्कूल में आप मतलब मेरा टीचर का जॉब लगवा दीजिए। और अभी पिछले दो हफ्ते या हफ्ते भर में ही उनकी दूसरी जगह जॉब लग गई है और उनकी इनकम भी जस्ट डबल हो गई है जी, Sant Rampal ji महाराज जी की दया से।
सर, Sant Rampal ji महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ प्राप्त हुए। आपने बताया कि आप 18 साल से बहुत हैवी ड्रिंक कर रहे हैं, आपने 18 साल तक शराब पी, आप नहीं छोड़ पा रहे थे। आपने Sant Rampal ji महाराज से नाम दीक्षा ली और आपकी शराब छूट गई। तो ऐसा क्या है Sant Rampal ji महाराज के पास जो इतने सारे लोगों की शराब, नशा वगैरह Sant Rampal ji महाराज छुड़वा रहे हैं?
इस बारे में तो मैं ये कहना चाहूँगा कि Sant Rampal ji महाराज जो ज्ञान बताते हैं, जिसने ये ज्ञान एक बार पढ़ लिया और समझ में जिसके आ गया वो वो तो इन गलत चीज़ों से वैसे ही दूर चला जाएगा। ये मेरी ही नहीं, मैंने और भी बहुत सारे लोगों को देखा है कि जिन्होंने पुस्तक पढ़ पढ़ के उनके शराब क्या उनके किसी भी प्रकार के नशे छूट गए हैं। और सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो मैं खुद ही हूँ जी। मैं तो 18 साल से शराब पी रहा था, सुबह शाम सुबह शाम, जब से मैंने किताब पढ़ी और जब से मैंने परमात्मा से Sant Rampal ji महाराज जी से नाम दीक्षा ली, मेरी शराब बिल्कुल छूट गई जी हमेशा के लिए।
सर, Sant Rampal ji महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपका नशा छूट गया। हम आपसे एक बात जानना चाहेंगे कि आज जो दर्शक आज आपको देख रहे हैं, इस देश ही नहीं विदेश की युवा पीढ़ी नशे से ग्रस्त है, उन लोगों के लिए क्या कहना चाहेंगे आप?
उन लोगों के लिए तो मैं सबसे यही मैसेज देना चाहता हूँ जी कि सब लोगों से मैं सिर्फ मेरी यही हाथ जोड़कर ये प्रार्थना है कि ये मनुष्य का जीवन बार-बार नहीं मिलने का है। आप समझें इस बात को, ये मिला किस लिए हमें, इसका पर्पस क्या है। इसका पर्पस ये नहीं है कि बस आए हैं इस जीवन में और जो भी हम कर रहे हैं, शादी ब्याह और भी जो भी काम कर रहे हैं ये ही करने हैं, ये काम नहीं है। इस, इस मनुष्य का जीवन हमें किसी और पर्पस के लिए मिला है, वो पर्पस क्या है, इसलिए ही मेरी आपसे हाथ जोड़कर ये प्रार्थना है सब लोगों से कि आप ये ज्ञान गंगा पुस्तक मंगवाइए और इसको पढ़िए, इसके अंदर सब कुछ लिखा हुआ है विद प्रूफ के साथ।
सर, आखिरकार Sant Rampal ji महाराज क्या करना चाहते हैं, क्या उद्देश्य है Sant Rampal ji महाराज का?
Sant Rampal ji महाराज जी का उद्देश्य सिर्फ इतना है कि ये सबसे पहले तो जो भी हमारे इसमें समाज में नशा बुरी तरीके से फैला हुआ है, इसको हटाने का, और ये दहेज, दहेज के चक्कर में कितनी ही लड़कियों को उनके माता-पिता पैदा होते ही उनको मार देते हैं, अबॉर्शन करा देते हैं। जैसे ही पता लगता है कि लड़की है तो उसका अबॉर्शन ही करा देते हैं। तो ये भी कितना बहुत बड़ा पाप है ये भी। तो Sant Rampal ji महाराज जी तो सिर्फ यही चाह रहे हैं कि इस पूरी दुनिया को वो सुधारना चाहते हैं, सिर्फ इसी माध्यम से कि कोई किसी प्रकार का कोई नशा ना करे, दहेज मुक्त हो जाए हमारा समाज सारा का सारा, और इस भारत को जैसे पहले थी ये सोने की चिड़िया, इसको वैसे ही बनाना चाहते हैं। यही Sant Rampal ji महाराज जी का मेन उद्देश्य है।
सर, Sant Rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के लिए क्या करना होगा?
साढ़े सात से साढ़े आठ पर साधना चैनल पर सत्संग आती है। आप उस पर एक नीचे पट्टी चलती रहती है, उस पर फ़ोन नंबर लिखे रहते हैं। आप उन फ़ोन नंबर पर फ़ोन करिए और वो आपको नाम दीक्षा लेने से रिलेटेड जो भी आप उनसे क्वेश्चन पूछिए वो आपको उस चीज़ का जवाब देंगे और आपको बताएंगे कि कहाँ पर नामदान सेंटर पास में है, वहाँ से जाके आप Sant Rampal ji maharaj से नाम दीक्षा ले सकते हैं।
धन्यवाद सर।
धन्यवाद।